Hello student, welcome to your channel Basics Of Computer Science. आज हम एट्थ स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स शुरू करेंगे, chapter number first rational numbers, और उसमें हम पहले तीन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। और ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज फाइंड, मतलब शॉर्ट आउट करके इनको सॉल्व करना है। इसके मैं दो मेथड बताऊंगा। एक वो मेथड बताऊंगा जो कि मतलब क्वेश्चन में पूछा गया कि हमें इसी तरह से करना है, और दूसरा मैं शॉर्टकट बताऊंगा, ठीक है। तो जो सही लगे वो कर लेना, और जहाँ तक आ, मुझे लगता है आपको शॉर्टकट मेथड ठीक लगेगा, ठीक है। सो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन के ऊपर जाने से पहले थोड़ी सी ये जो नंबर्स होते हैं, होल नंबर, RATIONAL NUMBER वगैरह, इनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ लेते हैं हम। सो फर्स्ट है associative property for the addition. So addition की जो एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज़ है उसको हम देख लेते हैं कि प्रॉपर्टीज़ क्या है और किस तरह से हम इसको अपने क्वेश्चंस में अप्लाई करते हैं। सपोज मेरे पास तीन नंबर है, ए, बी और सी, तीनों को मैं प्लस कर रहा हूँ, ठीक है। So associative property for addition का मतलब है, एक तो बीच में साइन लगेगा इनके बीच में, तो इसका मतलब है कि अगर सपोज मैं ए और बी को प्लस करूं और सी को बाद में करूं, या फिर ए को बाद में और बी प्लस सी को मैं पहले प्लस करूं, ठीक है, तो इनका जो आंसर है वो सेम आएगा, ठीक है। चाहे मैं फर्स्ट टू टर्म का एडिशन करूं पहले और लास्ट टर्म को बाद में, या फिर मैं फर्स्ट टर्म को बाद में और जो लास्ट की दो टर्म है उनको पहले प्लस करूं, यानी इस तरह से सॉल्व करूं, तब भी जो आपका आंसर है वो सेम टू सेम आएगा, ठीक है। तो इसको हम पहले के एग्जाम्पल से समझेंगे, और ये जो मैंने एग्जाम्पल लिया है ये सब के लिए ही है। पहले हम एडिशन देखेंगे, फिर सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन सब देखेंगे हम, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल मेरे पास तीन नंबर है ए बी सी की जगह फाइव, फोर और टू। तो आइए स्टेप बाय स्टेप इनको करते हैं। तो सबसे पहले देखो फाइव और फोर को मैंने प्लस करना है और दूसरी तरफ मैंने फोर प्लस टू को प्लस करना है। जब इन दोनों को मैं सॉल्व करूंगा, मतलब पहले ब्रैकेट वाली डिजिट को सॉल्व करूंगा, तो ये आ जाएगा नाइन प्लस टू और दूसरी तरफ आएगा फाइव प्लस सिक्स, ठीक है। अब फिर से अगर मैं इनको प्लस करूं तो आंसर क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, ठीक है। सो जो एडिशन है वो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अपने पास रखता है, यानी अगर तीन नंबर हैं तो तीनों में से हम जैसे मर्जी इसको प्लस करें, आंसर सेम टू सेम रहेगा, ठीक है। सो नेक्स्ट हम सब्ट्रैक्शन में देख लेते हैं। अभी जो सब्ट्रैक्शन का केस है, अगर सेम मेथड हम सब्ट्रैक्शन में अप्लाई करें तब हमारा आंसर जो है वो सेम नहीं आएगा, वो डिफरेंट आएगा। चलो देखते हैं इसको। सेम उसी तरह से हम a minus B minus C किया, ठीक है। सबसे पहले हम कंसीडर करेंगे कि ये बराबर है। जैसे एडिटिव प्रॉपर्टी फॉर एडिशन देखा था हमने कि फर्स्ट टू टर्म और फिर लास्ट की टू टर्म अलग अलग उनको प्लस किया था, वैसे ही हम इसको माइनस करेंगे और फिलहाल हम देखते हैं कि ये आंसर जो वो इक्वलेंट है, ठीक है, दोनों ही आंसर जो बराबर आएंगे, ये मैं मान के चल रहा हूँ। अभी आगे देखते हैं कि क्या होता है, ठीक है। सेम नंबर्स हैं फाइव फोर और टू, और सेम मेथड से फिर से हम करेंगे five minus four minus two और फाइव माइनस और ब्रैकेट के अंदर फोर माइनस टू। अब फाइव माइनस फोर करें तो हमारे पास वन आएगा, माइनस टू वैसे का वैसे, और दूसरी तरफ फाइव वैसे का वैसे, और minus four minus two two होते हैं तो यहाँ पे फाइव माइनस टू आएगा, ठीक है। सो अब इनको और सॉल्व करें तो हमारे पास आ रहा है माइनस वन और दूसरी तरफ आ रहा है थ्री, तो ये दोनों जो हैं बराबर नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है a minus B minus C not equal to a minus B minus C. उसमें ब्रैकेट में भूल गया हूँ, यहाँ पे ब्रैकेट लगा लेना आपने, यहाँ पे ये ब्रैकेट लगेगी, ठीक है। यानी ये दोनों मेथड जो है आपस में इक्विवेलेंट नहीं है। तो हम यहाँ पे लिखें the subtraction does not have the associative property, यानी जो सब्ट्रैक्शन है वो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अपने पास नहीं रखता है, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना कि ये जो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है ये सिर्फ सब एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के लिए ही होती है। अगर आप सब्ट्रैक्शन करोगे या डिवीजन करोगे तब ये एप्लीकेबल नहीं है, इन दोनों के आंसर जो वो डिफरेंट आते हैं, जैसे कि आपने अभी यहाँ माइनस की केस में देखा, ठीक है। सो नेक्स्ट हम मल्टीप्लिकेशन के बारे में देख लेते हैं। सेम वही करना है हमने सब कुछ, एडिशन में प्लस किया था, सब्ट्रैक्शन में माइनस, और यहाँ पे सेम वही स्टेप फॉलो करने हैं, बस हमें जो साइन है वो चेंज करना है। यानी लास्ट टाइम हमने सब्ट्रैक्शन किया, सब्ट्रैक्शन की जगह हम यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन करेंगे और मल्टीप्लिकेशन में भी आंसर हमेशा सेम आता है। तो ये है मतलब फर्स्ट टू को मल्टीप्लाई करो पहले, फिर बाद में लास्ट के टू को। Suppose we have a number five four and two, then इनको मल्टीप्लाई किया, फिर इनको ये फोर इन फाइव इंटू फोर आएगा ट्वेंटी और into two and that is equal to ये फोर इंटू टू एट आएगा। अब दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो दोनों तरफ आ रहा है फोर्टी फोर्टी, यानी जब हम एडिशन करेंगे या मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो दोनों ही एसोसिएटिव प्रॉपर्टी अपने पास रखती हैं और इनको हम अप्लाई कर सकते हैं एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के केस में।
पर जब हम डिवीजन की बात करें तो सब्ट्रैक्शन और डिवीजन में ये सब पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि दोनों केसेस में डिफरेंट आंसर आते हैं। तो अभी हम डिवीजन के बारे में देख लेते हैं। अभी चलो हम इसको देखते हैं कि पहले हम ये फर्स्ट टू ब्रैकेट और इस साइड लास्ट के टू ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, और फिलहाल हम मान के चल रहे हैं कि ये दोनों ही आंसर बराबर आएंगे। सेम है, फिर से हम इसी तरह से ले लेते हैं five dividing by four dividing by two, और जब फाइव को फोर से हम डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आता है वन पॉइंट टू फाइव और ये टू वैसे ही रहेगा और डिवाइडिंग बाई टू, और फोर को टू से डिवाइड करें तब टू आता है, ठीक है। अब इसको हम और सॉल्व करें तो यहाँ पे आएगा पॉइंट सिक्स टू फाइव और इसको सॉल्व करें तो यहाँ पे आ रहा है point sorry two point five, and दोनों ही लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में इक्वल नहीं है, जिसका मतलब है कि ये इसके बराबर नहीं है। यहाँ पे ब्रैकेट लगा लेना स्टार्टिंग में, ये दोनों आपस में बराबर नहीं है। That means division does not have the associative property, यानी डिवीजन के पास भी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी नहीं होती है, ठीक है। तो यही हम प्रॉपर्टीज को अप्लाई करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में, जो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका चैप्टर का। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे लिखा था उचित गुण धर्मों के उपयोग से निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। मतलब हमें ये फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। अब यहाँ पे साहचर्य गुण धर्म से, यानी इस पे जब हम इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, तो दोनों ही माइनस वाली टर्म, मतलब माइनस भी है और मल्टीप्लिकेशन भी है दोनों में, तो इन दोनों टर्म्स को इकट्ठा लिखेंगे और ये जो प्लस वाली टर्म है फाइव बाई टू इसको अलग लिख देते हैं, ठीक है। यही इसका मतलब है। तो ये देखो यहाँ पे सेम टू सेम वैसे लिख दिया, ये वाली टर्म हमने सेकंड नंबर पे लिख दी और प्लस फाइव बाई टू हमने नेक्स्ट कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट है वितरकता के उपयोग से। अब यहाँ पे हम कॉमन वैल्यूज देखेंगे, जैसे 3.5 इसके साथ भी है और यहाँ भी 3.5 है, तो हम क्या करेंगे 3.5 को कॉमन ले लेंगे और इनको भी सॉल्व करते हैं, तब हमारे पास आएगा 3.5, यहाँ से कॉमन लिया और ये आया हमारे पास माइनस टू बाई थ्री, ठीक है, और यहाँ पे माइनस का निशान और वन बाई सिक्स और प्लस फाइव बाई टू वैसे का वैसे रहेगा। अब इसको फिर से हम एलसीएम वगैरह लेके सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, सिक्स आ गया। ये जो थ्री है, ये जो थ्री है, इस थ्री से हम सिक्स को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास टू आएगा और जो टू आ रहा है उस टू को हम इस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फोर। तो ये माइनस का निशान लगा तो यहाँ पे भी माइनस फोर आया है हमारे पास, ठीक है। और इस सिक्स से हम इस सिक्स को डिवाइड करेंगे हमारे पास आएगा वन, और वन से जब हम वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन आएगा और निशान हमारे पास आएगा माइनस वन, इसलिए यहाँ पे लिखा है माइनस फोर और माइनस वन, ठीक है। तो अब इसको फिर से हम देखें तो यहाँ पे देखो माइनस फोर और माइनस वन कितना आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, साइन लगेगा माइनस का, यानी यहाँ पे आएगा माइनस फाइव। तो नेक्स्ट हम लिखेंगे three by five into minus five by six plus five by two वैसे का वैसे रह जाएगा। अब इस फाइव को इस फाइव से हम डिवाइड कर सकते हैं और थ्री से सिक्स को डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। सो थ्री से सिक्स कट गया, फाइव से फाइव कट गया, यहाँ पे हमारे पास एक तो माइनस रहेगा ऊपर माइनस वन और नीचे हमारे पास टू रहेगा, तो हमारे पास आ रहा है minus one by two plus five by two, ठीक है। अब दोनों का हम फिर से एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन प्लस फाइव और माइनस प्लस माइनस करेंगे और साइन लगेगा जो बड़ी वैल्यू के साथ है, यहाँ पे प्लस का निशान है फाइव के साथ, तो यहाँ पे प्लस के फोर आएंगे, फोर बाई टू और फोर टू से कट जाएंगे और आंसर हमारे पास फाइनल आएगा टू आएगा, ठीक है। तो ये है एक मेथड जो कि हमसे पूछा गया है कि उचित गुण वर्गों के उपयोग से निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए, यानी जैसा कि क्वेश्चन में पूछा गया है कि हमें इसी तरह से सॉल्व करना है, उसी मेथड से इसको किया गया। ये थोड़ा लेंथी लग रहा है तो मैं अभी शॉर्ट में भी दिखाऊंगा आगे, पर पहले हम सेकंड क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेते हैं इसी तरीके से। तो फिर से देखो यहाँ पे ये प्लस वाली वैल्यू है और ये भी प्लस वाली वैल्यू है और ये है माइनस वाली, तो हम प्लस वाली वैल्यू को इकट्ठा करके लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारे पास साहचर्य गुण धर्म से, यानी प्लस वाली वैल्यू को इकट्ठा और ये माइनस वाली अलग से लिख दी। फिर नेक्स्ट हम कॉमन फैक्टर देखते हैं, जैसे 2.5 और यहाँ पे भी 2.5, 2.5 को कॉमन लिया तो यहाँ पे हमारे पास बच गया माइनस थ्री बाई सेवन और प्लस वन बाई फोर्टीन और ये वाली वैल्यू वैसे की वैसे ही। अब इसको हम थ्री और सिक्स को आपस में काट देंगे, थ्री और थ्री टू से सिक्स, और यहाँ पे हमारे पास देखो ये फोर्टीन एलसीएम आ जाएगा। फोर्टीन को जब हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो टू आएगा, फिर टू को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स और साइन लगेगा माइनस का तो माइनस सिक्स आ गया। फोर्टीन को फोर्टीन से डिवाइड किया फोर्टीन सॉरी वन, और वन को वन से मल्टीप्लाई किया तो वन, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन और plus minus six plus one, और इसको जब हम डिवाइड किया तो हमारे पास नीचे टू बचा, टू इंटू टू फोर, तो ये आ गया हमारे पास माइनस वन बाई फोर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे माइनस फाइव आएगा क्योंकि आ, जो बड़ी वैल्यू उसके साथ माइनस का निशान है, तो यहाँ पे माइनस फाइव आएगा, तो हम लिखेंगे two by five into minus five by fourteen minus one by four. अब इस फाइव से इस फाइव को हम काट देंगे और टू से हम फोर्टीन काट देंगे, ठीक है। तो हमारे पास ऊपर आएगा माइनस वन और नीचे आएगा सेवन, तो हमारे पास आ रहा है minus one by seven minus one by four. जब इनका एलसीएम लेंगे तो नीचे आएगा ट्वेंटी एट और ऊपर cross multiply, so minus four into minus seven, और वो आ जाएगा हमारे पास minus eleven divided by twenty eight.
तो ये हमारे फर्स्ट जो क्वेश्चन है उसके दोनों पार्ट, फर्स्ट और सेकंड, जिस तरह से क्वेश्चन में पूछा गया था उसी तरह से इसको मैंने सॉल्व किया है। अभी मैं इनका शॉर्टकट मेथड बताऊंगा, ठीक है, कि शॉर्टकट में हम कैसे सेम क्वेश्चन जो सॉल्व करेंगे। तो ये सिंपली ये इक्वेशंस है, तो इसको हम एक बार फिर से लिखेंगे और हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो वैल्यूज कट रही हैं उनको काट देंगे। जैसे यहाँ पे थ्री से थ्री कट जाएगा और यहाँ पे इस थ्री से ये टू कट जाएंगे, तो यहाँ पे हमारे पास बचेगा माइनस टू बाई फाइव और ये प्लस के फाइव बाई टू, और यहाँ पे माइनस वन बाई टेन आएगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे टू है और फाइव इंटू टू टेन। सो हमारे पास आ रहा है minus two by five plus five by two minus one by ten. अब सबका हम एलसीएम लेंगे तो हमारे पास है फाइव टू और टेन, ठीक है। अब इन ये फाइव से जाएगा, फाइव से जाएगा तो फाइव वन ज़ा वन, ये टू वैसे का वैसे, और फाइव टू ज़ा टू। अब दो कॉमन है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टेन, ठीक है। अभी ये नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे minus four plus twenty five और माइनस वन कैसे है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये टेन लिखा है, यहाँ पे क्या लिखा है फाइव, तो इस फाइव से इस टेन को डिवाइड करेंगे, ये लिखा है हमने टेन डिवाइडिंग बाई फाइव, तो हमारे पास आ रहा है टू, ठीक है। जो ये टू आता है उसको हम मल्टीप्लाई करते हैं ये जो ऊपर वाली वैल्यू होती है इसके साथ, ठीक है। तो जब मैंने इस टू को इस टू से मल्टीप्लाई किया, मेरे पास आया फोर और ये माइनस का निशान है इसलिए यहाँ पे आ गया माइनस फोर। अब यहाँ पे क्या है टू, तो इस टू से इस टेन को डिवाइड करेंगे हम, टेन डिवाइडिंग बाई टू हमारे पास आएगा फाइव, और इस फाइव को हम मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, तो फाइव इंटू फाइव कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, निशान लगेगा प्लस का। और ये नेक्स्ट मैंने इसलिए नहीं किया है क्योंकि टेन को जब टेन से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा और वन को जब वन से मल्टीप्लाई करेंगे तब भी वन ही आएगा। सो हमारे पास आ गया minus four plus twenty five minus one. अब माइनस वालों को अलग से कर दें और प्लस वालों को अलग से, तो माइनस माइनस प्लस, सो ये आ जाएगा हमारे पास minus five plus twenty five dividing by two, और ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी डिवाइडिंग बाई टेन, या तो टेन से ट्वेंटी को काट दो या फिर जीरो से जीरो को काट दो, तो ये आंसर आ गया हमारे पास टू। तो ये शॉर्टकट मेथड है और इजीली आप इसको इस तरह से सॉल्व कर पाओगे। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम शॉर्टकट मेथड से। सिंपली इसमें भी हम वही स्टेप फॉलो करेंगे कि जो कट रहे हैं उनको काट देंगे हम, तो ये थ्री और सिक्स कटेंगे और ये टू और फोर्टीन कटेंगे। थ्री सिक्स कट गया, टू और फोर्टीन। अब यहाँ पे नीचे भी टू बचे हैं तो ये कितने आ गए यहाँ पे माइनस वन बाई फोर, और यहाँ पे सेवन आएंगे तो ये आ जाएगा थर्टी फाइव। और इनको भी हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री इंटू टू सिक्स और five into minus seven is minus thirty five. तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे minus six dividing by thirty five minus one by four plus one by thirty five.
अब ये देखो यहाँ पे वन बाई थर्टी फाइव हम कॉमन ले सकते हैं, तो हम इन दो को आपस में सॉल्व करेंगे तो हमारे पास one by thirty five common आ जाएगा। अंदर क्या आ रहा है, माइनस सिक्स और प्लस के वन, और यहाँ पे माइनस सिक्स प्लस वन आ जाएगा माइनस के फाइव, और इस माइनस फाइव से हम थर्टी फाइव को डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे सेवन आएगा और माइनस का निशान, तो हमारे पास आएगा माइनस वन बाई सेवन और माइनस वन बाई फोर। जब इनका हम एलसीएम लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा minus four into minus sorry minus four minus seven dividing by twenty eight, और वो आ जाएगा हमारे पास minus of eleven divided by twenty eight. तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। फिर नेक्स्ट हम सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में लिखे निम्नलिखित में से प्रत्येक के योज्य प्रतिलोम लिखिए। अब जहां पे भी योज्य प्रतिलोम आपसे पूछा जाएगा तो आपने बस एक बात दिमाग में रखनी है कि जिस भी वैल्यू का हमारा से योज्य प्रतिलोम पूछा जा रहा है उसको हम क्या, मतलब उसमें हम क्या ऐड करें या माइनस करें कि आपका आंसर जो है वो जीरो आ जाए। सिर्फ यही है, ठीक है। कई जगह आपको माइनस करना पड़ेगा, कई जगह आपको प्लस करना पड़ेगा, और वो सेम वैल्यू होती है जिसके साथ हम माइनस और प्लस करते हैं। जैसे ये टू बाई एट या जो भी लिखे यहाँ पे nineteen minus nineteen by six या टू बाई माइनस नाइन, जो भी वैल्यूज लिखी है, ठीक है, इसमें सेम टू सेम वही आंसर आएगा, बट जहां पे आपका माइनस है वहां पे प्लस आएगा और जहां पे प्लस है वहां पे माइनस आएगा, ताकि जब हम दोनों को ऐड करें तो आंसर क्या आ जाए, जीरो। जैसे यहाँ पे टू बाई एट है, अब टू बाई एट में हम क्या ऐड करें कि जीरो आ जाए, माइनस टू बाई एट, ठीक है। तो इसका आंसर है कि टू बाई एट का जो योज्य प्रतिलोम है वो है माइनस टू बाई एट। तो ये स्टेप है। हम जानते हैं कि परिमेय संख्या a dividing by b का योज्य प्रतिलोम minus a dividing by b है, यानी हमें पता है कि कोई भी परिमेय संख्या जिसको हम a by b के फॉर्म में लिखते हैं, सपोज a by b, तो उसका योज्य प्रतिलोम सिंपली माइनस लिखना है यहाँ पे, minus of a by b होता है, ताकि जब हम दोनों को ऐड करेंगे a plus B और plus of minus a by b, तो दोनों का आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब सपोज यहाँ पे माइनस होता तो यहाँ पे हम माइनस नहीं लिखते, यहाँ पे हम लिखते प्लस, राइट। तो टू बाई एट है तो इसका answer minus two by eight आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा minus two by eight. So first answer है हमारे पास टू बाई एट का योज्य प्रतिलोम है माइनस टू बाई एट। अब यहाँ पे हमारे पास माइनस फाइव बाई नाइन, अब यहाँ पे माइनस है तो इसको हमें प्लस करना पड़ेगा सेम वैल्यू से, तभी इसका आंसर जो है वो जीरो आएगा। तो सेकंड में हम इसका आंसर लिखेंगे माइनस फाइव बाई नाइन का योज्य प्रतिलोम है फाइव बाई नाइन।
अब यहाँ पे देखो सिक्स बाई फाइव है, ऊपर भी माइनस है, नीचे भी माइनस है, ये दोनों को हमें कंफ्यूज करने के लिए मतलब दिखाया गया यहाँ पे। अब देखो ये दोनों माइनस है तो माइनस से माइनस कट जाएगा और ये फिर हो जाएगी हमारी प्लस वैल्यू, ठीक है। तो ये एक्चुअल में वैल्यू है सिक्स बाई फाइव, तो प्लस की वैल्यू तो यहाँ पे हम minus of six by five इसका आंसर आएगा, तो इसका आंसर है minus six dividing by five. अब यहाँ पे माइनस लगा है तो इसका आंसर आएगा plus two by nine, same to same. ये माइनस ऑफ टू बाई नाइन का योज्य प्रतिलोम टू बाई नाइन। अब यहाँ पे माइनस है तो इसका प्लस आएगा, ये देखो नाइनटीन माइनस बाई सिक्स का योज्य प्रतिलोम है नाइनटीन बाई सिक्स। तो बहुत ही सिंपल है, सिंपली आपने क्या करना है कि अगर आपके पास वैल्यू माइनस में है तो सेम वैल्यू प्लस कर देनी है और वैल्यू प्लस में है तो सेम वैल्यू आपने माइनस कर देनी है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन सिंपली हमारे पास x की वैल्यू दी गई है, दो क्वेश्चन है, दोनों में x की वैल्यू अलग अलग दी गई है और हमसे बोला गया है कि minus into minus one x is equal to x, यानी हमें क्या करना है, पहले स्टार्टिंग में माइनस लगाना है, फिर ब्रैकेट के अंदर फिर से माइनस लगा के x की वैल्यू पुट करनी है और हमें बताना है कि दोनों वैल्यूज बराबर है। सबसे पहले तो आप ये देख लो कि minus one multiply minus one is equal to plus one. जब हमें मल्टीप्लाई करते हैं, अगर हमारे पास सपोज कोई दो वैल्यूज हैं, दोनों के साथ माइनस का निशान है और दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो उनका जो आंसर आएगा वो प्लस में आएगा। अगर हमारे पास तीन वैल्यूज हैं और तीनों को ही जब हम मल्टीप्लाई करेंगे और तीनों के साथ माइनस लगा है तो हमारा आंसर जो है वो माइनस में आएगा। इसका सिंपल सा फंडा होता है कि अगर मतलब जो भी मल्टीप्लिकेशन और में माइनस के साइन है, अगर वो इवन है तब आंसर प्लस आएगा, अगर ऑड है तो आंसर जो है वो माइनस आता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली यही बोला है कि अब देखो अंदर लिखा है माइनस एक्स और ब्रैकेट के बाद माइनस वन लिखा है तो सिंपली हम वन कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, माइनस वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ये इवन नंबर आ रहा है इसलिए इसका आंसर प्लस में आएगा। तो बहुत ही सिंपल है, हम सिंपली क्या करेंगे, इस सेम इक्वेशन में x की वैल्यू पुट करेंगे और कुछ नहीं करना, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास जैसे कि दिया गया है कि सत्यापित कीजिए minus of minus x is equal to x, तो हम लिखेंगे यहाँ पे minus of minus x is equal to x में x is equal to eleven by fifteen रखने पर। अब हमें सिंपली क्या करना है, ग्यारह बटा पंद्रह एक्स की जगह रखने हैं इस पूरी इक्वेशन में, सिंपल। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस ऑफ माइनस Eleven by fifteen is equal to eleven by fifteen और माइनस मल्टीप्लाई माइनस क्या हो जाता है? प्लस। तो ये क्या हो गया हमारे पास? Eleven by fifteen is equal to eleven by fifteen, that is left hand side is equal to right hand side, यानी ये हमारा आंसर जो है वो प्रूफ हो गया। तो लास्ट में आप लिख सकते हैं hence left hand side is equal to right hand side, hence proved, word लिख लेना खुद से। सेकंड क्वेश्चन को हम सिंपली वैसे लिखेंगे कि इसमें हमें x की value minus thirteen by seventeen put करनी है, तो हम सिंपली क्या करेंगे, माइनस फिर ब्रैकेट फिर माइनस। अब यहाँ पे ये करली ब्रैकेट इसलिए लगाई गई क्योंकि यहाँ पे शुरू में खुद से ही माइनस लगा हुआ, ठीक है। तो ब्रैकेट को अलग करने के लिए यहाँ पे पहले माइनस फिर करली ब्रैकेट फिर माइनस देन ये ब्रैकेट और minus thirteen by seventeen that is equal to minus thirteen by seventeen. अब देखो माइनस थोड़ी देर पहले क्या बोला था मैंने कि जब मल्टीप्लिकेशन में साइन इवन आए तो प्लस होता है और ऑड आए तो माइनस होता है। तो अब यहाँ पे देखो एक दो तीन ये सब के सब मल्टीप्लाई हैं खुद से, और मल्टीप्लाई में आपके जो माइनस के साइन है वो ऑड है, इसलिए इसका आंसर क्या आएगा, नेगेटिव। तो हमारे पास आएगा minus of thirteen by seventeen and that is equal to minus of thirteen by seventeen. तो left hand side is equal to right hand side, hence proved. तो यही था आज के लिए आपका फर्स्ट चैप्टर के तीन question. Thank you for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, आपकी थोड़ी बहुत हेल्प हुई हो तो इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना हो, ठीक है। Okay bye.